आज मैं बनाने जा रहे हूं बेवी सूच जिसके लिए देखे मैंने ये सिलेटी कलर लिया है और इसमें 10 नमबर सलाई ली हुई है 24 फंदे डाले हुए हैं इसमें मैंने और देखे पहली रो इसमें उल्टी ही बुनेंगे इस तरीके से इसको उल्टा बुनते हुए complete कर लेंगे ये देखे मैंने 1 रो complete कर ली है अब देखे इधल से एक फंदा वतारेंगे ये धागा अगी करेंगे और इधल से वे इसको उल्टा बनाते हुए complete कर लेंगे इह देखे यहां पर 2 रो可 complete हो गई एक बैक साइड से एक प्रेंट से आप देखिए इस में में डिजाईन डालेंगे एक फंदा अतार लिया यहां पे मैं छे फंदे उल्टे रखोंगे एक ये और पांच और दो ये चार पांच छे ये देखे छे फंदे मैंना उल्टे बुन लिए धागा पीछे किया और दो फंदे सीधे इस तरीख कैसे 24 फंदे मैं से 6 मैंना उल्टे बुनें दो सीधे कर लिए 16 फंदे उल्टे बुनेंगे धागा आगे करेंगे और देखे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस प्यारे बारे तेरे चार पंदरे और ये 16 उल्टे बना लिए फ़लट लेंगे इसको और उल्टी रो पूरी उल्टी उल्टी बुन देंगे इस तरीखे से उतार लिया और उथासे बिल्टा बना गई देखे अब मैं फिर से सीधे साइड आगे हूँ तो यहां से एक फंदा उतारूँगी धागा आगे करोंगी और देखिए यह 6 फंदे यहां पर उल्टे एक साइड फंदा है पांच उल्टे हैं यह देखिए धागा पीछे करूंगी दो फंदे सीधे यह देखिए इस तरीके से यहां पर डिजाइन पड़ेगी बापस धागा आगे और इन 16 फंदों को उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करे और देखिए यहां पर मैं दो रो यह दल गई है तीसरी यह है यहां पर 12 रो इसी तरीके से मैं कंप्लीट कर लूँगे उसके बाद दिखाओं यह देखिए मैंने यह 12 रो बनाके कंप्लीट कर ली है यह देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारे बार यह देखिए 12 रो पूरी कंप्लीट हो गई अब देखिए मैं यह देखिए इस साइड से यह दिजाइन डली हुई है यहां से इसके देखिए आगे से इधर से जहां ज्यादा फंदे हैं वहां से मैं कुछ फंदे बंद करूँगी तो देखिए पलट लिया मैंने पहले मैं इस तरीके से फंदा सीधा कर लूँगी यहां से दो का एक करूँगी एक वापस दो तीन चार पाच छे साथ आठ यह देखिए आठ फंदे मैंने यहां पे क्लोज किये हैं इस तरीके से बचे फंदे इनको मैं उल्टा बनाऊंगी इस तरीके से और इस रो को बनाते हुए कंप्लीट कर लूँगी यह देखिए अब मैं सीधे साइड आ गई हूँ तो सीधे साइड यहां पे फंदे उल्टे बनूँगी धागा पीछे यह दो फंदे सीधे आप देखिए यह मैंने फंदे इधर बंद कर दिये हैं और यहां से अब मैं दस रो फिर बनाऊंगी इस तरह की यहां से एक बन गई है दस बना लूँगी उसके बाद मैं दिखाऊंगी यह देखिए फंदे घटाने के बाद मैं मैंने यहां पर यह दस रो बना के कंप्लीट कर लिए हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस यह द दो तीन चार पांच छे साथ आठ यह देखिए इस तरह समझ में आ जागा आपको यहां पर यह फंदे बढ़ा लिए मैंने और इसको उल्टाव बनेंगे इस तरीके से पूरी रो इसी तरीके से कंप्लीट कर लेंगे यह देखिए फंदे डालने के बाद मैंने एक रो उल्टी उल्टी बना लिए हैं आप देखिए यहां से मैं इस तरीके से बनाऊंगी उल्टा उल्टा और यहां पर मैं इसी तरीके से जितनी रो मैंने यहां पर बनाई हैं यह 11 रो कंप्लीट करके मैं 12 रो पर इन फंदों को बंद करूँगी जब मैं दिखाऊंगे इसके बराबर मैं बना लेती हूं 11 रो कंप्लीट कर लोंगी बारमी रो ये देखिए मैंने यहां पर ये 12 रो पूरी कर लिए एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारे बारे आप देखिए इन सबी बंदों को मैं बंद कर दूँगी इधार से उल्डे साइड से दो का एक करते हुए इस तरीके से ये देखिए सबी बंदे इसी तरीके से बंद करूँगी ये देखिए इस तरीके से मैंने ये बना के कम्प्लीट कर ली है आप देखिए इसको में सिलूँगी तो इसको देखिए ये सीधा साइड है जो ये डिजैन डली हुए देखिए अब इसको में ऐसे बंद करूँगी यह देखिए यहां से रखके और देखिए यहां तक ऐसे सिलूँगे पूरा यहां से लेके इस तरीके से यह देखिए यहां से मैं स्टार्ट कर रही हूं यह देखिए इस तरीके से यहां तक पंजे तक यहां पर एड़ी से लेके पंजे तक इसको कम्प्लीट करेंगे यह देखिए लाश्ट तक मैंने से सिल्के कम्प्लीट कर दिया है यहां पर इस धागे को पका कर देंगे और एश्टा धागा कट कर देंगे यह देखिए इस तरीके से मैंने यह सिल्के यहां से इस तरीके सिल्के कम्प्लीट कर दिया है अब देखिए इसको सीधा करेंगे इसका सोल भी बहुत अच्छा बना हुआ है और यह डिजाइन साइड में आ गई है देखिए इस तरीके सूच के पूरा राउंडेड आई होई है और देखिए इस तरीके से यह बनके कम्प्लीट हुआ है आप इसको इस्टेट भी बना सकते हैं और इस तरीके से फोल्ड कर बढ़ाए थे और घटाए थे इसको भी मैं थोड़ा सा टांकूंगे यहां पर सेप देने के लिए एक बार और इसी मैं से फिरा देंगे दागे को और देखिए आप चाहे तो यहां पर बटन भी लगा सकते हैं या फिर ऐसे ही पिना सकते हैं देखिए बहुत क्यूट बनके कम्प्लीट हुई है और काफी इजली यह बन जाती है दोनों तरीके से आप जैसे चाहें वैसे आप इसको बना सकते हैं और देखें बेस इसका काफी अच्छा बना हुआ है